आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Now the question is what is true about Nereis, Scorpion, Cockroach and silver fish, right? तो हमें जो है इस क्वेश्चन में चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं जिसमें से हमने बताना है कि ट्रू स्टेटमेंट कौन सी है जो Neris कॉमन और sorry Nereis, scorpion, cockroach and silver fish के लिए कॉमन है। तो देखते हैं हमारा फर्स्ट ऑप्शन। फर्स्ट ऑप्शन है they all have jointed paired appendages. तो ये वाला ऑप्शन हमारा जो है गलत है because Nereis में जो है लोकोमोशन के लिए पैरापोडिया प्रेजेंट होते हैं और Scorpion में जो है five pair of walking legs होती हैं इसमें, और Cockroach में जो है वो अपेंडेजेस होती हैं, पेयर्ड अपेंडेजेस होती हैं। यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है इसके केस में। एंड now at last यहाँ पे क्या बचता है, silver fish. silver fish में जो लेग्स होती हैं वो पिंसर्स लाइक होती हैं, इसलिए ये वाला ऑप्शन हमारा गलत ऑप्शन है। अब देखते हैं option second, they all possesses dorsal heart. तो ये जो ऑप्शन है ये बिल्कुल सही ऑप्शन है because Nereis, scorpion, cockroach और silver fish में जो हार्ट है वो डोर्सल साइड ही प्रेजेंट होता है, ठीक है, मतलब बैक साइड में प्रेजेंट होता है। अब देखते हैं ऑप्शन थर्ड। थर्ड है हमारे पास none of them is aquatic. तो इस चीज़ से तो हम फैमिलियर हैं कि जो Scorpion है वो सी सोर्स में प्रेजेंट होते हैं, तो मतलब वो एक्वेटिक हैं। तो ये वाला ऑप्शन भी जो है हमारा गलत है because Scorpion जो है वो एक्वेटिक होता है। अब देखते हैं लास्ट ऑप्शन। लास्ट ऑप्शन है हमारे पास they all belongs to the same final phylum, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन भी हमारा गलत है because जो Neris है, Neris जो है वो एनालिडा में आते हैं और रेस्ट ऑफ थ्री जो है जैसे हो गया Scorpion और Cockroach और silver fish, ये तीनों किस में आते हैं हमारे आर्थ्रोपोडा में, राइट। तो जो ऑप्शन हमारा बी है that is they all possess dorsal heart is the correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।